Hello everyone, welcome to LearnSure. आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि है हमारा idioms एंड phrases. मुहावरे में लकोक्तियाँ इनको हिंदी में बोलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे इंटरेस्टिंग VOCABULARY के अंदर कोई भी पार्ट नहीं होता। देखिए गाइस, क्योंकि आपको एक तो बोलने में अच्छे लगते हैं, इनका मीनिंग होता है, थोड़ा बहुत आपने घर में सुना होता है कुछ ना कुछ मुहावरे लकोक्तियाँ जो सुनी होती है, उनके ही ऊपर एक पूरा का पूरा एक चैप्टर है, जिसमें चैप्टर तो नहीं है, पूरी एक सीरीज है VOCABULARY की, जिसके अंदर आपको बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। ठीक है, अब हम क्योंकि VOCABULARY की सीरीज़ कर रहे हैं तो मैं हर चीज़ लेके आ रहा हूँ। जैसे मैं वन वर्ड के दो लेक्चर लेके आ चुका हूँ, आज मेरा इडियम फ्रेज का पहला लेक्चर, फिर दो तीन और आएंगे। उसके बाद एक मैंने लेक्चर इसके अंदर रूट वर्ड का डाला है। इसी तरीके से हम धीरे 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 5000 VOCABULARY तक जाएंगे और जो स्टूडेंट यहाँ से 5000 VOCABULARY कर जाएगा, I can bet with you and I can assure you कि आप किसी भी एग्जाम के अंदर VOCABULARY की वजह से मार नहीं खाने वाले। तो सबसे पहले देख लेते हैं, आप लोगों को पता ही है कि LearnSure मेरे चैनल का जो नाम है, VOCABULARY BOOSTER COURSE चल रहा है हमारा, जो कि 5000 वर्ड करेंगे, इनफैक्ट इससे ज़्यादा ही करने वाले हैं। ठीक है गाइस, सबसे पहले देख लेते हैं कि मीनिंग क्या होता है इडियम फ्रेज का। देखिए, a phrase is a small group of words. आपको पता है, एक तो होता है हमारा सेंटेंस। सेंटेंस क्या होता है, जिसके अंदर आपको क्या मिलता है, एक सब्जेक्ट मिलता है, एक वर्ब मिलता है, और साथ में वो आपको मीनिंगफुल सेंस देता है। ठीक है, मीनिंग आता है उसका। लेकिन बात की जाए फ्रेज की, तो फ्रेज के अंदर बहुत सारे वर्ड तो होते हैं, मान लो चार पांच वर्ड है, लेकिन उनसे कोई मीनिंग नहीं निकलता, तो इसलिए उसको फ्रेज बोलते हैं। तो ठीक है, तो अब बात करते हैं इडियम फ्रेज का मतलब क्या होता है। इडियम फ्रेज का मतलब होता है small group of words that are like a small unit, एक यूनिट की तरह काम करते हैं। मतलब जैसे ये चार वर्ड, लोहे के चने चबाना, ये भी एक मुहावरा है, आपको अभी समझाएंगे। तो ये चार, अब आप ये तो बस लोहे के चने बोलोगे, सिर्फ आपको पूरा बोलना पड़ेगा ना, लोहे के चने चबाना, तो एक पूरी यूनिट की तरह काम करते हैं, चारों के चारों वर्ड एक साथ ही आएंगे। दूसरा, it has a meaning different from the meaning of the words in the expression. इसका जो मीनिंग होता है ना, अब यहाँ से लोहे के चने चबाना, आपको लगेगा कि लोहे के चने चबा रहा कोई, लेकिन इसका मीनिंग ये थोड़ी है, इसका मीनिंग हिडन है। मतलब आपको बिटवीन अंडर द लाइन पढ़ना पड़ेगा कि इसका एक हिडन मीनिंग है, जिसका मतलब होता है, क्या होता है आप सबको पता ही होगा, डिफिकल्ट, मैं लिख देता हूँ इसका meaning, difficult task to do, कोई भी मुश्किल काम करना उसको हम बोलते हैं लोहे के चने चबाना। तो ये हमारी इडियम फ्रेज है। इडियम फ्रेज का मतलब आपको देखो, अभी जो मैं आपको आज 100 इडियम फ्रेज कराऊंगा, और ये बहुत टफ है, इसके अंदर इसके अंदर बहुत सारे ऐसे एग्जाम के अंदर आए हुए हैं और बहुत टफ है idioms, लेकिन आज के लेक्चर के बाद वो आपको ऑटोमेटिकली ही याद हो जाएंगे। कैसे? क्योंकि करने का तरीका मैं बताऊंगा अभी आपको, ठीक है। और दूसरा, idiom phrases is one of the most important for spoken. अगर आप मान लो आप स्पीकिंग करते हो, आप जनरल कोई सेंटेंस बना रहे हो, अगर आप उसके अंदर इडियम फ्रेज डालते हो तो ये ऑब्वियसली बात है आपका इससे क्या होता है, आपको इसके डिस्क्रिप्टिव के मार्क्स ज़्यादा मिलते हैं। ठीक है गाइस, तो याद रखना है आपको। देखो, अब एक चीज़ ध्यान रखनी है, जैसे मैंने कुछ हिंदी के दिए हैं, हिंदी मैंने क्यों डाला, देखो हिंदी के मुहावरे मैंने इसलिए डाले सो दैट आपको समझ में आ जाए। देखो जैसे मैंने यहाँ लिखा लोहे के चने चबाना, तो आपको इसका बिल्कुल मीनिंग नहीं निकाल रहा, आपको इसका हिडन मीनिंग निकालना है कि इसके अंदर क्या मीनिंग हो सकता है जो एग्जामिनर आपसे पूछना चाहता है। तो ध्यान रखना, देखो मैंने बता दिया डिफिकल्ट टास्क टू डू, तो इसी तरीके से वो आपसे पूछ लेगा कि डिफिकल्ट टास्क डू का मतलब क्या है, चार ऑप्शन दे देगा वो आपको, easy work, you know hard work, इस तरीके से कुछ भी बोल देगा, चार ऑप्शन। ध्यान रखना है, रिग्रेस या टफ या डिफिकल्ट टास्क आंसर हो जाएगा इसका। अब नेक्स्ट मैंने दिया नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। देखो गाइस, आपने हंड्रेड परसेंट लगभग सब बच्चों ने सुना होगा ये हिंदी में मुहावरा, लेकिन क्या आपको इसका English में मतलब पता है? क्योंकि अगर आप हिंदी, मान लो आप DSSSB का एग्जाम दे रहे हो तो इंपॉर्टेंट है आपको हिंदी भी आनी चाहिए, तो हिंदी तो आएगी आएगी, लेकिन English में भी तो आती हैं वो चीज़ें। तो English में जो हम चीज़ें याद करते हैं, मुहावरे लकोक्तियाँ, उनको हम बोलते हैं IDIOMS PHRASES. जैसे नाचना जाने आंगन टेढ़ा का हो जाता है, मैं बता देता हूँ आपको, इसका जो English होता है वो होता है a bad workman always quarrels with his tools. मतलब इस मुहावरे का और इस इडियम का मतलब क्या है कि देखिए सपोज आपके पास हर चीज़ है, सपोज आप इंजीनियर और आपके पास हर चीज़ है ठीक करने की, लेकिन आपने इन, आपको पता नहीं है कि उसको यूज़ कैसे करना है, तो आप क्या बोलोगे कि मेरे पास इक्विपमेंट नहीं है, मेरे पास सामान नहीं है, ये अच्छी चीज़ नहीं है। तो आप अपनी कमी ना बताकर दूसरे की कमी निकालते हो, तो उसको हम बोलते हैं नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। जैसे इसकी हिंदी का देख लेते हैं, सपोज मुझे डांस नहीं आता और मैं बोल रहा हूँ मैं डांस तो कर दूँ, लेकिन मैं डांस इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि मैं डांस इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि यहाँ पे जो फ्लोर है वो अच्छा नहीं है। तो ये क्या होती है ये सब चीज़ें, ये सब आपको, तो आप अपनी कमी को छुपाने के लिए एक्सक्यूज़ ढूंढते हो और उसी को हम बोलते हैं नाच ना जाने आंगन टेढ़ा। तो ध्यान रखिएगा गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से ऊँट के मुंह में जीरा आपने सुना होगा, खोदा पहाड़ निकला चूहा, आपने ये सब सुना होगा, ठीक है। तो ये तो होगी हमारी कुछ हिंदी में, मैंने इनका English में भी ट्रांसलेट किया, मैं आपको कुछ English में भी दिखा देता हूँ। हम करने वाले हंड्रेड करेंगे, बहुत ही tough. Balls is in your court. देखो कई बार जैसे क्या होता है, balls is in your court मतलब सपोज दो स्टूडेंट है, ठीक है, और दोनों की लड़ाई हो गई है, ठीक है, दोनों की लड़ाई हो गई है, अब दोनों किसी से बात नहीं कर रहे, लेकिन अब सपोज एक को दूसरे से काम पड़ गया, तो जो दूसरा वाला काम जिस जिससे काम पड़ गया आपको, जिसकी ज़रूरत है आपको, तो बॉल्स उसके कोर्ट में है, अब उसके ऊपर है वो आपकी मदद करेगा नहीं करेगा। तो balls is in your court का मतलब होता है कि आप फेवरेबल कंडीशन में हो, ना कि दूसरा पर्सन, ठीक है। तो balls in your, it is up to you to make the next decision और स्टेप, मतलब आपके ऊपर होना कि अब आप क्या करोगे, आपका डिसीजन है, ठीक है। तो ध्यान रखना, balls is in your court का मतलब होता है it is up to us, it is up to you, तो हमारे ऊपर होता है कि हम क्या करेंगे। नेक्स्ट है at the drop of hat, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टफ भी है ये तो।
At the drop of a hat का मतलब होता है बिना किसी हेजिटेशन के, विदाउट एनी हेजिटेशन, ठीक है। तो अब गाइस देखो, at the drop of hat ये टफ है क्योंकि आपने कभी पढ़ा नहीं होगा, सुना नहीं होगा, तो इसलिए टफ हो जाता है। और जो आपने सुना है जैसे डिफिकल्ट टास्क टू डू, ठीक है, ये सब आसान है। Balls is in your court, आप इसका ऑप्शन से मीनिंग निकाल देते हैं, आसान है कि आप फेवरेबल कंडीशन के अंदर हो। तो इस तरीके से हमारे ईडियम फ्रेज के क्वेश्चन आते हैं। हिंदी में ऐसे पूछ लेगा तो उसका मीनिंग पूछ लेगा, English में पूछ लेगा तो English में भी चार ऑप्शन दे देगा आपको गाइस, ठीक है। अब हम स्टार्ट करेंगे एक्चुअल चैप्टर जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इडियम फ्रेज के पार्ट वन की बात कर रहे हैं आज हम। इसके अंदर लगभग मैंने हंड्रेड फ्रेजल वर्ड डाले, हंड्रेड बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, आपको हंड्रेड परसेंट मज़ा आएगा और याद भी हो जाएंगे। देखिए अब आप कहेंगे सर आपने इसमें इनका मीनिंग नहीं लिखा हुआ। गाइस देखो क्या होता है, मैं चाहता तो ऐसे भी कर सकता था, जैसे मैंने वन वर्ड किया, वन वर्ड के अंदर लाइन लिखी थी, उसके सामने मैंने पूरा वर्ड लिख दिया, ऑलरेडी लिखा हुआ था और मैंने एक्सप्लेन कर दिया वन वर्ड में। लेकिन यहाँ पे क्या है, मैं क्यों एक्सप्लेन क्यों लिखे हुए नहीं लेके आ रहा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं खुद से लिखूँ, बोलूँ, आप सुनेंगे, समझेंगे और मैं लिखूँगा तो आप दो तीन बार इसको आप खुद भी लिखेंगे। तो एक बार मैं लिख रहा हूँ उसको देखकर आप लिखेंगे, मैं बोल रहा हूँ उसको आप सुनेंगे, एक दो बार वीडियो देखेंगे तो उससे आपको ये याद हो जाएंगे। इसलिए मैं लिख के नहीं लाया, मैं खुद अभी लिखूंगा साथ साथ। तो सबसे पहला ईडियम फ्रेज दिया हुआ है to put the cart before horse. देखो अब सपोज यही है फर्स्ट, आपको ये याद नहीं करना है, आपको ये ऑलरेडी याद हो जाएगा। देखो कैसे, कार्ट क्या होता है, गाड़ी, जैसे जैसे बैलगाड़ी होती है, जैसे मान लो ये घोड़ा है और ये यहाँ पे गाड़ी है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ लिखा to put the cart before, before का मतलब पहले, बिफोर हॉर्स। अब अगर आपको बैलगाड़ी या घोड़ा गाड़ी चलानी तो आप ऐसे चलाओगे ना, लेकिन अगर आपने क्या किया, कोट पहले बना दिया, कार्ट पहले बना दिया गाड़ी, और पीछे आपने लगा दिया उसके हॉर्स, तो क्या वो चला पाएगा? बिल्कुल नहीं चला पाएगा। तो इससे बिल्कुल सिंपल है, याद क्या करना है, तो समझ में आ गया कि जब आप हॉर्स के आगे गाड़ी लगा दोगे तो चला नहीं पाएगा वो, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा एक्टिविटी इन रॉन्ग वे, किसी गलत तरीके से काम करना, मतलब गलत वे में काम करना, जो हो सकता था उसको नहीं, आपने गलत तरीके से कर लिया तो क्या होगा, काम होगा ही नहीं, तो एक्टिविटी इन रॉन्ग वे, ठीक है। तो पहले का मतलब हो गया एक्टिविटी इन रॉन्ग वे। अब एक चीज़ ध्यान रखनी है, ऑप्शन में जरूरी नहीं कि एक्टिविटी इन रॉन्ग वे आएगा, कुछ भी आ सकता है, you know wrong method आ सकता है, ठीक है, कुछ भी तरीके से, लेकिन ठीक है इलॉजिकल भी आंसर हो सकता है, तो डिपेंड करता है ऑप्शन के ऊपर। नेक्स्ट है take things lying down, tough है, इंपॉर्टेंट है, लेकिन टेक थिंग्स लाइंग डाउन का मतलब होता है जब आप क्या करते हैं, एक्सेप्ट एन इंसल्ट, ठीक है, एक्सेप्ट एन इंसल्ट या कोई सेटबैक और रिबुक। राइटिंग समझ में मैं बोल देता हूँ। एक्सेप्ट एन इंसल्ट, सेटबैक और रिबुक। जब आपको कोई डांट पड़ती है, किसी में, किसी चीज़ में आपकी हार हो जाती है, लेकिन आप उसको कैसे बहुत ही शांति से चुपचाप उसको सहन करते हो, तो उसको हम बोलते हैं एक्सेप्ट करना, इंसल्ट को, सेटबैक को, रिबुक को बिल्कुल आराम से, ठीक है। तो क्या टेक थिंग्स लाइंग डाउन, बिल्कुल शांति से जो आपसे गलती हुई आप उसको एक्सेप्ट कर रहे हो, सिंपल है। तो दोनों याद हो गए, कार्ड अप बिफोर हॉर्स और take things lying down. Next है क्राई फॉर द मून। देखिए क्राई फॉर द मून तो आपने देखा ही होगा कि छोटा बच्चा क्या करता है, रोने लग जाता है जब उसको कुछ चीज़ चाहिए होती है और उसको नहीं मिलती। तो क्राई फॉर द मून, अब बच्चा तो कहता है कि उसको चांद चाहिए, तो क्या हम चांद दे सकते हैं उसको? नहीं। तो ऐसी चीज़ जो पॉसिबल ना हो देना, उसको हम बोलते हैं क्राई फॉर द मून। तो आप लिख देंगे इम्पॉसिबल टू डू, ठीक है। जो पॉसिबल ही नहीं है करना, अगर आपके सामने बच्चा रोता है कि उसको चांद चाहिए तो आप क्या आप चांद ला के दे सकते हो? वो एक अलग बात है कि आप अपनी गर्लफ्रेंड और इन सबको चांद तारे कुछ भी देने के क्या कहते हैं प्रॉमिस करते हो, वो एक अलग चीज़ है, ये इट वाज अ जोक, <laughs> ठीक है। तो इम्पॉसिबल टू डू ये हो जाएगा हमारा। नेक्स्ट है be in a tight corner. देखिए सपोज टाइट कॉर्नर, आप देखिए आप किसी बस में, ठीक है, आप बस में गए, बस में बहुत ज़्यादा भीड़ है, तो आप बोलोगे आपके फ्रेंड का फ़ोन आ रहा है, तो वो पूछेगा how are you, तो आप बोलोगे I am in a tight corner, मतलब आप एक अनकंफर्टेबल सिचुएशन में हो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Uncomfortable situation, uncomfortable situation, simple. Cock and bull story, ये तो आपने सुना हुआ एग्जाम में आता है, लेकिन ये ईजी मैं मानूंगा, बहुत ईजी मैं लेवल पर रखूंगा इसको। कोक एंड बुल स्टोरी का मतलब क्या होता है? फेक स्टोरी, ठीक है, fake story. Cat and dog life आपको पता है, whenever you see cat and dog देखोगे हमेशा लड़ते रहते हैं। टॉम एंड जेरी याद है, टॉम एंड जेरी से याद कर लो। कैट एंड डॉग लाइफ कैसी होती है? हमेशा ऑलवेज फाइटिंग, जो हमेशा क्या करते रहते हैं? लड़ते रहते हैं, ऑलवेज फाइटिंग, ठीक है गाइज, याद रखिए इसको, ऑलवेज फाइटिंग। और बता देता हूँ कुछ वर्ड लड़ाई से रिलेटेड, मैंने आपको रूट वर्ड में कराए थे। बेलिकोज का मतलब झगड़ालू, बेलिजरेंट का मतलब झगड़ालू, ठीक है, क्वेरलसम का मतलब भी झगड़ालू, ठीक है, ये सब VOCABULARY के पार्ट है, हम करेंगे साथ साथ। Like a cat on hot bricks, like a cat on hot bricks का मतलब क्या होगा? देखिए सपोज आप इसको ऐसे याद कर लो, देखो आप अपना, आपका मुख कब लाल होता है? जब आप नर्वस होते हो, ठीक है ना। कैसे नर्वस होते हो? आपके नीचे, आपके आसपास, आप किसी क्रिटिकल सिचुएशन में होते हो। मान लो आपका इंटरव्यू है, तो इंटरव्यू आपके लिए क्या है? हॉट ब्रिक्स है, और आप जा रहे हो तो आप एक कैट की तरह फील हो सकते हो। अगर आप नर्वस हो, आपका मुंह लाल है, आप अच्छे से कॉन्फिडेंट नहीं हो, तो आपको बोला जाएगा you looking like a cat on hot bricks, मतलब आप नर्वस दिख रहे हो। तो like a cat on hot bricks का मतलब क्या हो जाएगा? नर्वस। तो ध्यान रखना, बहुत ही सिंपल है, क्या हो जाएगा? नर्वस, एंग्जियस, चिंतित, ठीक है। एक वर्ड और होता है एंग्जाइटी, ये क्या है? ये हमारी नाउन है। Next, have a card up one's sleeve, बहुत ही इंपॉर्टेंट टफ है ये। Have a card up one's sleeve मतलब आप इसकी हिंदी बना के देखो, आपके एक कार्ड है और कार्ड आपने बाजू में छुपा रखा है, मतलब आपके पास क्या है, एक एडवांटेज है, ठीक है, हैव एन एडवांटेज। जब आपके पास कोई एडवांटेज हो तो उसको हम बोलते हैं have a card up one sleeve, तो एडवांटेज के लिए हम यूज़ करेंगे, ठीक है। Next, alive and kicking, kicking मतलब आप किक करना, अलाइव मतलब ऊर्जावान, तो आप क्या बोलोगे, एनर्जेटिक। सपोज आप मुझे मिले सुबह और आप बहुत खुश हो तो मैं बोलूँगा you looking like, sorry, you are alive and kicking, ठीक है। मुझसे पूछा जाता है कि हाउ आर यू, तो मैं बोलूँगा I am alive and kicking, मतलब मैं फुली एनर्जेटिक हूँ, चीयरफुल हूँ, ठीक है। और याद है ना आपको, मैंने रूट वर्ड में कराए थे फाइव जे, जो खुश मिजाज एक्टिव के वर्ड दिखाते हैं, जैसे जोवियल, जोकंड, जोकोज, ठीक है, जोवियल, जो, जोकोज, जोकंड, ठीक है। और बताओ क्या थे दो वर्ड और, जोली, और बताओ, और जोकर। इन सब का मतलब क्या होता है, चीयरफुल, खुश होना, एक्टिव होना, ठीक है। टू बर्न वंस फिगर नहीं गाइस, यहाँ पे फिंगर है, तो टू बर्न्स वन फिगर मतलब अपनी उंगली जला देना। अपनी उंगली जला देना मतलब कोई ऐसी एक्टिविटी करना जिसमें आपको खुद को लॉस होना, मतलब कोई इडियोटिक एक्टिविटी, कोई बेवकूफ़ी भरी काम, इडियोटिक एक्टिविटी, ठीक है, कोई बेवकूफ़ी भरा काम, उसको हम बोलते हैं, ठीक है। Next, to call a spade a spade. To call a spade a spade is a very very important idiom phrase, मतलब ऑनेस्ट। जब आप ऑनेस्टली कोई चीज़ बताते हो किसी को, आप किसी को बोल रहे हो ये सच है और आपने सच बता दिया, तो आप बोलेंगे to call a spade a spade. वैसे ये पूरी ऐसे हो जाएगी, to call a spade a spade बोलते हैं। टू ब्रेक द आइस आपको पता ही है। अब अगर आप इसकी हिंदी बनाओगे तो बर्फ़ है, बर्फ़ को आपने हैमर से तोड़ दिया, ये थोड़ी मतलब हुआ इसका। टू ब्रेक द आइस का मतलब होता है, बहुत ही सिंपल है, स्टार्ट कॉन्वर्सेशन। जब आप क्या करते हो, बातें स्टार्ट करते हो, उसको बोलते हैं to break the ice. To bell the cat, आप लोगों ने एक स्टोरी सुनी होगी कि एक कैट जो जब भी आती थी बहुत सारे चूहों को खा जाती थी, लेकिन एक चूहा एक दिन बोलता है कि हम अगली बार क्या करेंगे, कैट के गले में घंटी बांध देंगे जिससे वो जब भी आएगी हमें पता चल जाएगा। बट सब लोगों ने पूछा कि who will bell the cat, ठीक है, कि बिल्ली को बेल पहनाएगा कौन, मतलब बिल्ली को बेल पहनाना अपने आप में बहुत मुश्किल टास्क है। तो बेल द कैट मतलब टफ टास्क, ठीक है, कौन करेगा, अपनी जान खतरे में लगा के डालना पड़ेगा, तो टफ टास्क। अ कोल्ड फिश क्या होता है, अ कोल्ड फिश मतलब, कोल्ड फिश मतलब नो रिस्पॉन्स, बहुत ही कम रिस्पॉन्स आए बिल्कुल, ठीक है, आपको पता ही ना चले वो कहना क्या चाहता है, उसको हम बोलेंगे कोल्ड फिश। नेक्स्ट है हमारा अभी आ जाते हैं टू क्रॉस द रूबिकॉन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये टू क्रॉस द रूबिकॉन, और आपको ये याद करना है और आज कभी नहीं भूलना, और बहुत टफ है और इंपॉर्टेंट भी है ये। टू क्रॉस द रूबिकॉन का मतलब क्या होता है? टू क्रॉस द रूबिकॉन का मतलब होता है ऐसे सिचुएशन में आ जाना, ऐसी स्थिति में आ जाना कि जहाँ से आप वापस ना जा सको, ठीक है, ध्यान रखना इसको। Reached a place where you can't take back, जहाँ से आप वापस नहीं जा सकते, ठीक है, तो हम उसको बोलते हैं ऐसी सिचुएशन जहाँ से आप वापस नहीं जा सकते, ध्यान रखिएगा इसको, ठीक है। मैं इसको रब कर देता हूँ गाइस, एक मिनट, अच्छे से दिख रहा ना, मैं दोबारा लिख देता हूँ। टू क्रॉस द रूबिकॉन मतलब ऐसी स्थिति में पहुँच जाना, reached at a certain point from where you can't return, ठीक है, जहाँ से आप वापस नहीं जा सकते। सपोज, अ, वचन आपने देखा होगा कि प्राण जाए पर वचन ना जाए, वचन आपने दे दिया तो आपको करना ही पड़ेगा। तो इसी तरीके से जो सिचुएशन होती है उसको हम बोलते हैं to cross the Rubicon. Next है लिखा आप लोगों का डबल डीलिंग। डबल डीलिंग बहुत ईजी है, आपको पता है डबल डीलिंग कौन करते हैं, मतलब कोई फ्रॉड करना उसको हम बोलते हैं डबल डीलिंग। याद क्या करना गाइस, लिख रहा है double dealing. To eat humble pie, to eat humble pie का क्या होता है, जब ईट माने खाना, हम्बल पाई चुपचाप कुछ मीठा खा रहे हो, इस तरीके से बोलते हैं इसका मतलब। टू ईट हम्बल पाई का मतलब हो जाएगा मेक, क्या करते हो आप, make a humble apology. Suppose आपसे गलती होगी और आप चुपचाप जाके उससे माफ़ी मांग रहे हो मन से, तो उसको बोलेंगे मेक अ हम्बल अपॉलॉजी, मतलब to eat humble pie. Next, to fight a losing battle. To fight a losing battle बहुत ईजी है, देखो इससे मीनिंग से पता चल रहा है, to fight a losing battle, एक फाइट है और वो हारने वाले हो फिर भी आप लड़ रहे हो, उसको बोलेंगे to fight a losing battle, मतलब tough battle but still you fight, ठीक है। टफ बैटल आपको पता है आपकी हार होगी, बट स्टिल आप क्या करते हो, आप क्या करते हो, लड़ते हो, तो उसको हम बोलते हैं to fight a losing battle. Next है अ डेडलॉक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सिंपल है। अ डेडलॉक का मतलब क्या होता है, अ, ऐसी स्थिति जहाँ पर आप ना आगे जा सकते हो ना पीछे जा सकते हो, ठीक है। किसी सिचुएशन में क्या हो जाना, stuck, stuck in a situation, किसी सिचुएशन में फंस जाना जहाँ से आप ना तो आगे जा सकते हो ना पीछे। Once in a blue moon, once in a blue moon का मतलब बताओ जरा, बहुत ही सिंपल है। Once in a, once in a blue moon का मतलब होता है गाइस कि कोई ऐसी एक्टिविटी जो बहुत कम होना, मतलब ठीक है बहुत कम, तो उसको हम बोलेंगे रेयरली। तो आप लिखेंगे इसका मतलब या तो लिखो ओकर या फिर लिखोगे आप हैपन रेयरली, ठीक है, बहुत ही कम होना, बीस में से एक बार उसको हम बोलेंगे once in a blue moon. Next है टू डाई इन हार्नेस, बहुत ही important. To die in harness का मतलब मैं आपको एग्जांपल से सिखा देता हूँ। आप सबको पता है स्वर्गीय श्री ए पी जे अब्दुल कलाम, ठीक है, ए पी जे अब्दुल कलाम की डेथ कब हुई थी? जब वो एक इंस्टीट्यूट के अंदर अपनी स्पीच दे रहे थे। तो मतलब उनकी मृत्यु कब हुई? उनकी मृत्यु बिल्कुल काम के करते समय, बिल्कुल एंड में, मतलब बिल्कुल एंड तक काम करते रहना, तो उसको हम बोलते हैं to die in harness, die at last, मतलब काम करते करते मरने को बोलते हैं to die in harness. Next है to plough a lonely furrow, tough है ये, इसका मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए इसको, तो मैं हाईलाइट कर देता हूँ। इसका मतलब होता है to do something, to do something by yourself, कोई चीज़ अपने आप से करना, खुद करना, उसको बोलते हैं to plough a lonely furrow. तो उसको बोलते हैं हम अपने आप से कोई काम करना, उसको बोलेंगे हम to plough a lonely furrow. Next है लॉक स्टॉक एंड बैरल, बहुत ही इंपॉर्टेंट है लॉक स्टॉक एंड बैरल। इसका मतलब बहुत ही सिंपल होता है, क्या होता है? कंप्लीटली लॉक कर, जैसे आपने सुना हो केबीसी के अंदर आपको पता नया सीजन आने वाला है, तो लॉक कर दिया जाए, पूछता ना मतलब क्या आप कंप्लीटली एग्री हो अपने आंसर से, लॉक कर दें, lock stock and barrel, simple. Next है to kick one's heel. Heel देखो, एक आपने मुहावरा सुना होगा, time is a great healer, मतलब time is a great healer का मतलब होता है समय सारे घाव भर देता है, लेकिन वो हील होता है एच ई ए एल, यहाँ पे एक एच आई डबल एल होता है और यहाँ पे लिखा हुआ है एच डबल ई एल। तो एक तो हिल होता है, आपको सुना होगा जैसे माउंटेन होते हैं हमारे सबसे ऊंचे, फिर उसके नीचे क्या होती है, हील होती है, ठीक है, ध्यान रखना इसको। हील मतलब घाव भरना, और हील क्या होता है हमारा, सैंडल वाली heel. To kick one's heel, आप हील पे कैसे किक कर सकते हो? किक वंस हील का मतलब बहुत ही सिंपल है, आप खड़े हो और हील के ऊपर खड़े हो और किसी का वेट कर रहे हो, तो टू किक वंस हील बहुत लंबा वेट करना, to wait for someone for long tenure या लॉन्ग टाइम, लंबे समय तक किसी का वेट करना, उसको हम बोलते हैं to kick one's heel. Next है रैंग, रैंग नहीं होगा इस, यहाँ पे होगा rain. Rain cat and dogs, rain cat and dogs का मतलब होता है मूसलाधार बारिश, बहुत ही ज़्यादा बारिश होना, ठीक है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बारिश होना, आप लिख सकते हैं इसका हैवी रेनफॉल, ठीक है। Next a hard nut to crack, a hard nut to crack हमने पहले ही पढ़ा, देखिए मैंने स्टार्टिंग में एक बताया था आपको, हार्ड नट टू क्रैक मतलब लोहे के चने चबाना, टफ टास्क, नेक्स्ट इन हाई स्पिरिट मतलब फुली एक्टिव, जैसे हमने पढ़ा था ना alive and kicking, in high spirit same माने जाएंगे। लाइफ लाइक आएगा गाइस यहाँ पर, like a fish out of water. अब एक बात बताओ, जब अगर फिश वाटर से बाहर आ जाएगी तो क्या हो जाएगी? इन ट्रबल सिचुएशन। कैसी? गंभीर स्थिति में होगी, क्योंकि उसको पानी में रह, जिंदा रह सकते हैं, नीचे क्या हो जाएगी, उसको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो हम इसको बोलेंगे to like a fish out of water. Next है smell like a smell a rat. Smell a rat बहुत ही सिंपल है। सपोज आप किसी रूम में जा रहे हो, रूम में जाने के बाद आपको स्मेल आ रही है, तो दो सिचुएशन है, एक तो सच में कोई चूहा मर गया या कोई चूहा आ गया आपके घर में, लेकिन वहाँ पे इतना सिंपल थोड़ी देना चाहेगा एग्जामिनर आपको कि स्मेल से सीधा हिंदी निकाल दो। स्मेल अ रैट का मतलब होता है कुछ सस्पिशियस होना, कुछ ड्यूबियस होना। ड्यूबियस का मतलब क्या होता है? संदेहास्पद, कुछ डाउटफुल, कुछ गड़बड़ होना। याद है आपको, कुछ गड़बड़ होने के लिए हम बोलते हैं smell a rat. Read between the line बहुत ही इंपॉर्टेंट, और आज अभी जो हम पढ़ रहे हैं ये रीड बिटवीन द लाइन ही है। मतलब यहाँ पे लिखा हुआ है हैमर्स एंड टोंग्स, यहाँ पे लिखा हुआ है टूथ एंड नेल, यहाँ पे कोई टूथ दांत की और कील की बात नहीं हो रही, लेकिन यहाँ पे हमें इसका हिडन मीनिंग निकालना, मतलब रीड बिटवीन द लाइन करना है। रीड बिटवीन द लाइन मतलब होता है हिडन मीनिंग निकालना, to find out hidden meaning, to find out hidden meaning, उसको बोलते हैं read between the line. Next है थर्टी वन हमारा tooth and nail. Tooth and nail का मतलब होता है आप लोगों का आ, पूरी ताकत से, विद फुल पावर। कोई काम करते हो आप पूरी ताकत से, उसको बोलते हैं हम tooth and nail. Hammer and tongs का मतलब भी क्या होता है, सेम इसके तरीके से यूज कर सकते हैं हम लोग। स्प्रेड लाइक वाइल्ड फायर, देखिए जो घास होती है जंगलों में वो कैसे, या तो वो सूख जाती है, लेकिन जब आप कई बार देखेंगे जब कुछ समय बाद ही बहुत लंबे ज़्यादा ज़्यादा फैल जाती है, तो मतलब पूरे तरीके से फैल जाती है, आग की तरह फैलना इसको बोलते हैं। क्या बोलते हैं? आग की तरह फैलना, बहुत स्पीड, मतलब English हो जाएगी इसकी, आप लिखेंगे स्प्रेड रैपिडली, उसको हम बोलते हैं स्प्रेड लाइक वाइल्ड फायर। बहुत ही सिंपल है गाइस। देखिए हमने थर्टी थ्री कर ली है, अब नेक्स्ट कर रहे हैं hit the nail on the head. Hit the nail on the head, सोचिए गाइस क्या हुआ इसका। देखो हिट माने मारना, नेल कील हेड पे। अब एक तरीका तो किसी का मर्डर हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हिडन मीनिंग निकालने की कोशिश कीजिए कि आप कुछ याद करने वाले थे, सपोज सर कह रहे हैं कि कुछ भूल गए हैं और सडनली आप बताते हो कि सर आप ये तो नहीं भूल गए हो, तो मतलब आपने वही बात बोल दी जो सर सुनना चाह रहे थे, जो सर भूल गए थे, तो उसको हम बोलते हैं टू से समथिंग। इसके लिए बोलेंगे हम टू से समथिंग exactly to say something exactly right, कोई चीज़ एकदम से सही बोल देना उसको बोलते हैं hit the nail on the head. Next है बर्न द मिडनाइट ऑयल। देखो मिडनाइट ऑयल का मतलब क्या है, रात को कड़ी मेहनत करने को हम बोलते हैं बर्न द मिडनाइट ऑयल, ठीक है। क्या बोलते हैं इसको, hard work at late night. Study करते हो जब रात को तो उसको हम बोलते हैं burn the midnight oil. Next है आप लोगों का under the thumb. Under the thumb की बात की जाए तो सपोज मैं आपको बोलता हूँ you are under the thumb of Donald Trump, तो क्या मतलब हुआ इसका कि आप डोनाल्ड ट्रंप के प्रेशर में काम करते हो या उसके अंडर हो। तो अंडर द थंब का मतलब होता है कंट्रोल्ड और डोमिनेटेड बाय समवन, ठीक है, लिख देता हूँ मैं, controlled and dominated by someone guys, ठीक है। With a high hand, with a high hand की बात की जाएगी तो जैसे एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, नॉर्थ कोरिया का तानाशाह, ठीक है, उसको हम बोल सकते हैं the people of North Korea are under a high hand, किसी के हाई हैंड के अंडर है, मतलब क्या है, किसी डिक्टेटर के नीचे है। क्या बोलेंगे हम इसको, एन ऑप्रेसिव, जो बहुत ज़्यादा क्रूअल होता है, दबा के रखता है लोगों को। बाय लीप्स एंड बाउंड्स, देखिए हमने पढ़ा अभी, तो इसी तरीके से हो जाएगा एन ऑप्रेसिव या फिर कोई डिक्टेटर कर, डिक्टेटरशिप या कोई डिक्टेटर जो इस तरीके से काम करेगा। नेक्स्ट देखते हैं आप लोगों का बाय लीप्स एंड बाउंड्स हमने पढ़ा, अभी पढ़ा spread like a wild fire, मतलब आग की तरह फैल जाना, इसको ही बोलते हैं स्प्रेड रैपिडली, क्या तेजी से फैलना, इसको बोलते हैं spread rapidly. To make a pig of oneself, बहुत important, one of my favourite, interesting भी है। जैसे मैं बोलूँगा you make, you made yourself pig, मतलब अपने आप को आपने पिग बना लिया, इसका मतलब क्या होगा, to make a pig of oneself का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा क्या कर देना, खाना, ईट ग्रिडली, ठीक है, बहुत ही भूखों की तरह खाना कि आपने कभी कुछ खाया ही ना हो, या फिर ईट टू मच, बहुत ज़्यादा खाना, उसको हम बोलते हैं to make a pig of oneself. Next है डोंकीज ईयर, बहुत ही इंटरेस्टिंग। डोंकीज ईयर का मतलब देखो, डोंकी को हमेशा लगता है कि बस इस मालिक के अंडर वो कुछ दिन काम करेगा, फिर यहाँ से वो छूट जाएगा, फिर वो अच्छे से रहेगा, लेकिन उसका ये दिन कभी नहीं आता, क्योंकि जहाँ पर भी जाता है डोंकी उसको मजदूरी करनी, मजदूरी का मतलब उसके ऊपर बोझा ही रख के उसको चलाया जाता है। तो डोंकीज ईयर का मतलब होता है लॉन्ग टेन्योर, जो कभी नहीं है ख़त्म होता। तो पुल वंस लेग, सबको पता है डोंट पुल हर लेग, मतलब उसकी टांग मत खींचो। आप टांग सच में तो नहीं खींचते आप, इसका रीड बिटवीन द लाइन निकालना पड़ेगा, मतलब to make fun of someone. Next है to keep one's finger crossed, क्या करना, होप करना, होप फॉर द बेस्ट, कि आपके साथ अच्छा हो जाए उसके लिए होप करना, क्रॉस फिंगर करनी। To talk through one's mind, to talk through one's mind का मतलब क्या होता है कि जब आप, ठीक है, जब आप किसी और का ओपिनियन बोलते हो, ठीक है, से someone opinion. To cross the Rubicon, ये फिर से सेम आ गया, आपको पता है ऐसी सिचुएशन या ऐसी पॉइंट पर आ जाना जहाँ से वापस नहीं जा सकते। हार्ड एंड फास्ट रूल का मतलब होता है स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट लॉ। जैसे अगर बात की जाए सीरिया की, बात की जाए कहाँ की, यूएई की, तो यहाँ पर कंट्री में बहुत स्ट्रिक्ट लॉ है, तो उसको हम बोलते हैं strict law, hard and fast rule. Next है टू मेक वंस माउथ, इसके आगे देखो वाटर भी मिलेगा, to make one's mouth water. अब समझ में आ गया, वाटर है मुंह के अंदर है, मतलब फीलिंग हंग्री, हंग्री फील करना। नेक्स्ट है by word of mouth. By word of mouth का मतलब आपको पता है, वर्ड माउथ से निकला हुआ मतलब ऐसा कोई मैसेज जो ओरल मैसेज हो, जो आप खुद बोलकर बताते हो, उसको बोलते हैं हम by word of mouth. Next है टू रब शोल्डर। आप रब शोल्डर कब करते हो? जब आप किसी के कॉन्टैक्ट में आते हो, कम क्लोज या किसी के पास जाते हो, उसको बोलते हैं हम to rub shoulder. Next a snake in the grass. A snake in the grass बिल्कुल ईजी है, आप सबको पता होना चाहिए, ठीक है। आस्तीन का सांप, ठीक है, जिसको आपने अपने अंदर ही रख रखा है और आपको नुकसान पहुंचाने वाला है। Between the devil and deep blue sea मतलब आगे कुआं पीछे खाई, देखिए हिंदी इसकी होती है, आगे कुआं पीछे खाई मतलब stuck in difficult situation, difficult situation में फंस जाना, आगे भी आगे भी टफ और पीछे भी टफ, तो उसको हम बोलते हैं टफ सिचुएशन में फंस जाना। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम लोग to kill the bird with, यहाँ पे वन आएगा, ठीक है, एक तीर से दो निशाने आपको पता है। Two activity with single effort, जब आप एक ही एफर्ट से दो काम कर देते हो। अ क्लोज शेव है यहाँ पे, अ क्लोज शेव का मतलब क्या होता है? बाल बाल बचना, ठीक है। एक और हो सकता है नैरो एस्केप भी हमारा ईडियम होता है इसका, नैरो एस्केप, बच के निकलना। To pull a long face, to pull a long face का मतलब क्या होता है? बहुत ही सैड दिखना, आपका मुंह लटका हुआ है, सीधी सी बात है, आपका मुंह है एक तो ऐसे है और एक आपका मुंह ऐसे है, तो यहाँ पे आप खुश हो, यहाँ मुंह लटका हुआ है, तो ये क्या हो जाएगा? To pull a long face मतलब sad. To turn deaf ear, ठीक है, टू टर्न डेफ ईयर का मतलब क्या होता है? रिफ्यूज टू लिसन, ठीक है, ना सुनना, उसको हम बोलते हैं to turn deaf ear. Next to turn the table, to turn the table का मतलब हो जाएगा हमारा पासा पलट देना, चेंज द गेम, पूरा गेम ही पलट देने को बोलते हैं हम। नेक्स्ट लिखा हुआ है टू कॉल समवन नेम। देखिए एक तो हमने पढ़ा to call spade a spade मतलब ऑनेस्ट रिव्यू, यहाँ पे हो जाएगा to call someone name. Someone name को याद कर लिए, जब आप किसी को गाली बकते हो उसको बोलते हैं to abuse, to call someone name, ठीक है, टू कॉल समवन नेम मतलब किसी को गाली बकना। इसके अलावा नेक्स्ट है at an arm's length. At an arm's length का मतलब हो जाएगा अवॉइडिंग क्लोजनेस, अवॉइडिंग क्लोजनेस। और आपने सुना ही होगा कि मोदी जी भी कह रहे हैं कि दो गज की दूरी। अब कोरोना से बचने के लिए क्या है, आपको स्पेस मेंटेन करना पड़ेगा बीच में, तो हम बोलेंगे we should stay at an arm's length to, ठीक है। नेक्स्ट है एट द इलेवेंथ आवर। देखिए बारह घंटे होते हैं और ग्यारह, अब मैं बोल रहा हूँ एट इलेवेंथ आवर, ग्यारहवा घंटा बारह बजने वाले, तो ग्यारहवा घंटा मतलब बहुत ही एंड में आकर काम करना, ठीक है। एट इलेवेंथ आवर का मतलब क्या होता है, लास्ट पॉसिबल मोमेंट, बिल्कुल एंड में आके काम कर रहे हो, लास्ट पॉसिबल मोमेंट, इसको हम बोलते हैं at the eleventh hour. Next है an apple of discord. Discord का मतलब होता है मतभेद होना। एप्पल, एक एप्पल में मतभेद कैसे हो सकते हैं? एन एप्पल ऑफ डिस्कोर्ड का मतलब वो रीज़न या वो कारण जिसकी वजह से लड़ाई हो रही है, तो आप बोलेंगे रीज़न ऑफ टेंशन। जैसे आज अगर आज बात की जाए दुनिया के अंदर एक टेंशन है, आज एप्पल ऑफ डिस्कोर्ड क्या है हमारा, corona virus. To bring castles in the air मतलब क्या, हवाई किले बनाना, बहुत ही सिंपल है। तो अब burning question very very important. आज का बर्निंग क्वेश्चन क्या है, एक ही बर्निंग क्वेश्चन है, आप न्यूज़ चला के देख लो, कोई भी चैनल किसी भी तरीके का एक ही टॉपिक आता है, वो है कोरोना। तो अब बर्निंग क्वेश्चन क्या होता है, हॉट टॉपिक। हॉट टॉपिक मतलब चर्चित विषय जिस पे आजकल सबसे ज़्यादा चर्चा हो रही है। Sitting on the fence, sitting on the fence बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सेटिंग ऑन द फेंस मतलब ऐसी स्थिति में होना कि आप डिसीजन ना ले पाओ, inability to decide. Piece of cake, देखिए मैं बोल रहा हूँ it is a piece of cake for me, क्या बहुत ही ईजी है मेरे लिए। व्हेन पिग्स फ्लाई, देखिए एक हमने पढ़ा था to make a pig of one self, उसमें आपको मैंने बताया बहुत ज़्यादा खाना पिग से रिलेटेड। एक है व्हेन पिग्स फ्लाई, क्या ऐसा हो सकता है कि आप कभी विंडो से देखो और आपको पिग उड़ते हुए दिखे, तो it is impossible to happen. तो क्या हो जाएगा इसका आंसर, इम्पॉसिबल टू हैपन, जो चीज़ हो ही नहीं सकती। A red letter day, a red letter day क्या होता है, अ रेड लेटर डे बहुत ही इंपॉर्टेंट डे, याद रखिए guys, red letter day means important day, बहुत ही ईजी है तो important day. Cannot hold a candle to, cannot hold a candle to का मतलब क्या होता है, किसी को इंफीरियर फील कराना या करना, ठीक है, उसको हम बोलते हैं cannot hold a candle to. A bolt from the public, a bolt from the public तो नहीं होता guys, a bolt from the blue होगा। A bolt from the blue, a bolt from the blue का मतलब होता है a sudden and unexpected result, ठीक है, लिख लीजिए unexpected result. Like a phoenix, like a phoenix का मतलब हो जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टोरी है, बहुत ही अच्छी स्टोरी है। देखिए लाइक ए फिनिक्स का मतलब होता है एक करेक्टर होता है जो एकदम हार चुका होता है, थक, हार चुका होता है हर चीज़, लेकिन क्या करता है वो दोबारा से मेहनत करता है फिर दोबारा खड़ा हो जाता है। तो लाइक ए फिनिक्स का मतलब होता है टू बिकम strong and powerful again, दोबारा से स्ट्रॉन्ग या पावरफुल बनना, तो उसको हम बोलते हैं, ठीक है, लाइक ए फिनिक्स। नेक्स्ट है to end in a smoke, smoke में खत्म हो जाना, मतलब to end in a smoke मतलब to come to nothing, to come to nothing. जैसे मैंने आपको हिंदी में बताया था, खोदा पहाड़ निकला क्या, चूहा, तो उसको बोलते हैं हम खोदा पहाड़ निकला चूहा। तो क्या होता है to end in smoke. At one's wits end, wit माने होती है बुद्धि, तीन चार मैं वर्ड बता देता हूँ आपको जो बुद्धि से रिलेटेड होता है। एक तो होता है हमारा विट, ठीक है, एक होता है हमारा एस्ट्यूट, एक होता है इंटेलेक्चुअल। इन सब का मतलब क्या होता है, बुद्धि, विट, एस्ट्यूट, इंटेलेक्चुअल, और एक वर्ड और, और याद कर लीजिए, विजडम। इन सब का मतलब होता है नॉलेज। तो ये सब क्या है हमारे वर्ड, नॉलेज से रिलेटेड है, ठीक है, याद कर लीजिएगा इसको, ये सारे वर्ड क्या है हमारे नॉलेज से रिलेटेड। नेक्स्ट है at one's wit end, wit का मतलब मैंने आपको बता ही दिया, तो टू एंड समथिंग, ठीक है, किसी चीज़ का खत्म होना। To beat black and blue, बहुत ही important, to beat black and blue का मतलब होता है आपका किसी की बहुत बुरी तरीके से पिटाई करना, ठीक है, बीट बहुत बुरी तरीके से पिटाई करना। टू बीट द एयर, कोई ऐसा काम करना जो व्यर्थ का हो, ठीक है, कोई भी काम जिसको आप, क्या आप हवा को हरा सकते हो, मार सकते हो, नहीं, तो क्या हो जाएगा, बेवकूफ़ाना, बेवकूफ़ी भरा कोई कार्य है। टू BANK अपॉन मतलब टू डिपेंड, किसी के ऊपर अगर आप डिपेंड हो तो उसको हम बोलेंगे to bank upon. Armed to the teeth, बहुत ही इंपॉर्टेंट, जब आप पूरे तरीके से तैयार होते हो, विद फुली इक्विप्ड, पूरे तरीके से तैयार होना। विद ओपन आर्म्स क्या होता है, विद ओपन आर्म्स का मतलब होता है खुले दिल से। To come of age, to come of age की बात की जाएगी रीच, ठीक है, बहुत ईजी है, रीच टू फुल सक्सेस। जो आपका गोल है लाइफ में और आप चाहते हो ऐसा करो, मान लो आप पाँच करोड़ रुपए कमाना चाहते हो, तो ये जिस दिन आपका हो जाएगा तो आप बोलोगे कि आई कम ऑफ एज, ठीक है, आप सक्सेसफुल हो गए। द एकिलीज हील, एकिलीज का मतलब होता है वीक पॉइंट। बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी आपने सुनी होगी कि जिसमें एक राजा होता है, उस जो एक नदी होती है, उस नदी के अंदर ये पावर होती है कि जो भी उसके अंदर उसको डाला जाएगा उस राजा को, उस फैमिली के बंदे को, तो क्या होगा, जितना वो भीग जाएगा वो बहुत पावरफुल हो जाएगा। तो उसकी मदर क्या करती है, उसको उल्टा हील से पकड़कर, मतलब एडियो से पकड़कर उसको पानी में डालती है, लेकिन हील नहीं भीग पाती उसकी, क्योंकि पैर नहीं भीग पाते, उसके पैर कमज़ोर पड़ जाते हैं और युद्ध के अंदर पैर पे ही तीर मारकर उसको मारा जाता है, इसलिए इसको बोलते हैं Achilles heel. To fly a kite, to fly a kite, to fly a kite बहुत ही सिंपल है, क्या होता है गाइस सोचो, उड़ना बिल्कुल सिंपल है, उड़ना काइट की तरह। Next at six and seven, ये देखिएगा हमने पढ़ा था एट इलेवेंथ आवर मतलब बहुत एट एंड की स्टेज में। एट सिक्स एंड सेवन का मतलब क्या हो जाएगा, एट सिक्स एंड कंफ्यूजिंग, जब आप क्या हो कंफ्यूजिंग हो। इन द गुड बुक्स, जैसे जैसे मैं बोलूँगा Rohan is in the good books of mine, मतलब रोहन मेरी अच्छी किताबों में, ये तो मीनिंग नहीं होगा। गुड बुक्स का मतलब होता है आपकी नज़रों में, तो अच्छा होना आपकी नज़रों में तो हो जाएगा इन द गुड बुक्स, और बैड बुक्स क्या हो जाएगा जो बुरा हो नज़रों में, ठीक है। तो आप लिखेंगे गुड बुक्स मतलब गुड इमेज होना। Next out and out, out and out का मतलब होता है देखिए गाइस बहुत ही थरली। अब थरली क्या होता है, कंप्लीटली, मतलब पूरी डीप तक, अंदर से लेकर ऊपर तक सब कुछ। एट सी, एट सी का मतलब जो हमने पढ़ा है कंफ्यूजिंग हो जाएगा। देखिए ऊपर एक हमने पढ़ा था कंफ्यूजिंग, ठीक है। एट सी का मतलब भी क्या होता है, कंफ्यूजिंग, ठीक है। 82 की बात तो हो गया, 83। अब बोन ऑफ कंटेंशन देखिए हमने पढ़ा था एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड, इस तरीके से बोन ऑफ कंटेंशन क्या होता है, झगड़े का कारण, सेम होता है ये। To die in harness, to die in harness हमने पढ़ा ही था, अंतिम समय तक काम करना। To show a clean pair of heels, बहुत ही इंपॉर्टेंट, क्या करना, टू रन अवे, क्या करना, to run away from someone at great speed. बहुत ही, जैसे मान लो कहीं झगड़ा हो गया और आपको पता है आपकी पिटाई हो सकती है, तो आप क्या दिखाओगे, to show a clean pair of heels, मतलब वहां से आप भाग जाओगे। In a bee line, bee line आपने देखा हो चींटियां क्या करती है, क्या करती है बताओ जरा, चींटियां क्या करती है, एक ही एक ही लाइन में जाती है, जैसे बी चींटियां ऐसे चलती है, ऐसे चलती है कि नहीं चलती, एक ही लाइन में। तो तो एक ही जगह पर एक ही तरीके से जाना, उसको हम बोलते हैं in a bee line. Does not hold the waters, does not hold the water क्या होता है, does not hold the water का मतलब होता है सही ना लगना, नॉट अप्रोप्रिएट। मान लो कोई आपके सामने एक्सक्यूज दे रहा है तो आप बोलोगे your excuse doesn't not does not hold the water, मतलब आपका जो एक्सक्यूज है वो सही नहीं लग रहा। To murder someone in a cold blood, to murder someone in a cold blood का होता है डेलिबरेटली किलिंग, जानबूझकर मारना किसी को, ठीक है, daily deliberately killing. Next, to give the devil his due, to give the devil his due मतलब अगर मान लो कोई बुरा व्यक्ति है, उसकी कोई अच्छी बात है, तो उसकी अच्छी बात के बारे में डिस्कस करना, उसको बोलते हैं to give the devil his due. Simple. A fair weather friend मतलब जो सिर्फ अच्छे काम में, सुख में साथी दुख में ना कोई, आपने सुना होगा। तो अ फेयर वेदर फ्रेंड वो होता है जो सिर्फ सुख का साथी होता है, फ्रेंड इन हैप्पीनेस, खुशी में साथी होता है, दुख में नहीं होता। टू स्पिल द बीन्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। टू स्पिल द बीन का मतलब होता है जब आप क्या करते हो, कोई आपको सीक्रेट बता रखा है लेकिन आप वो बताते हो, reveal the secret. Next, to beat about the bush, to beat about the bush का मतलब होता है टू स्पीक वेगली, अस्पष्ट बातें करना। टू स्पीक वेग माने अस्पष्ट, to speak vaguely. Next, store the account, store the account का होमवर्क आप लोगों को दे रहा हूँ मैं। स्टोर द अकाउंट का आप मुझे मीनिंग बताएंगे ग्रुप में, मैसेज से। To be a scapegoat, scapegoat का मतलब होता है बलि का बकरा, तो उसको बोलते हैं to be a scapegoat. To turn his head, आपसे मैं बात कर रहा हूँ, आप अपना क्या कर रहे हो, टू टर्न हिज हेड का मतलब हो जाएगा टू अवॉइड पेइंग क्या, अटेंशन। जब आप अटेंशन ना दो उसको हम बोलते हैं to turn his head. To have too many irons in the fire, तो क्या हो जाएगा, एक साथ बहुत सारे काम करना है, too many activity at single time, एक ही टाइम पे चार चार काम करना। To let the cat out of the bag, क्या हो जाएगा हमारा, रिवील द सस्पेंस या फिर secret. To make a clean a breast of, to make a clean a breast of very very important. To make a clean a breast मतलब कन्फेस करना, जो भी आपसे गलती हुआ है कन्फेस करना, जो भी आपने कहा करा गलत किया है। To show the white feather मतलब आपने देखा हो एक तो friend weather friend, fair weather friend. To show the white feather मतलब कावर्डनेस शो करना, जब आपको लड़ना चाहिए लेकिन आप डर के भाग गए, उसको बोलेंगे to show the white feather. Next और लास्ट आज का hundred, left me in lurch. Left me in lurch का मतलब होता है अबेंडन, किसी को छोड़ देना जब उसको आपकी जरूरत थी, अबेंडन समवन, ठीक है, किसी को छोड़ देना जब उसको आपकी सबसे ज़्यादा जरूरत थी। तो गाइज ये थे हमारे कुछ, ठीक है मैं बताता हूँ। तो गाइज ये थे हमारे हंड्रेड, हंड्रेड मैंने आपको idioms एंड phrases कराए। देखिए आप एक से दो बार इस वीडियो को देखें, आपको दो बार देख लीजिए, आपको अच्छे से याद हो जाएंगे। और एक बार लिख लीजिए, एक बार जैसे फर्स्ट टाइम तो आप देखोगे और लिखोगे पोज कर करके, दूसरी बार पूरा लेक्चर वैसे देख लो, आपको ये हंड्रेड वैसे याद हो जाएंगे, ठीक है। सिंपल सा तरीका है, कोशिश कीजिए जो आपके सामने वर्ड दे रखा है idioms में उससे मीनिंग निकालने का, एक दो बार पढ़ने से आपको याद हो जाएंगे गाइस। तो ये थे हमारे hundred idioms phrases. If you like this video and if you like my channel please subscribe my channel. और जे जे का तो पूरा कोर्स करा ही रहे हैं, और SSC, banking, DSSSB, ठीक है, सीपीओ, हर एग्जाम की प्रिपरेशन कराई जा रही है। Guys if you like this video please subscribe my channel. Thank you.